दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको Patanjali के swasari kwath के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके आपको क्या-क्या फायदे देखने को मिलेंगे, इसके आपको क्या रिजल्ट देखने को मिलेंगे, इसका इस्तेमाल कैसे करना है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होंगे और ये आपके लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, इसका प्राइस क्या है, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में दूंगा। तो ये वीडियो को आप अंत तक देखना, तभी आपको हर एक बात की सही और सटीक जानकारी प्राप्त होगी। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए, जिससे जब भी मैं ऐसी कोई आयुर्वेदिक प्रोडक्टों के बारे में वीडियो बनाऊं तो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं इसके प्राइस से। दोस्तों, ये जो आप Patanjali swasari kwath देख रहे हैं, इसका प्राइस मात्र पचास रुपए है, जो आपको हंड्रेड ग्राम की पैकिंग में मिलता है और इसे आप Patanjali के किसी भी जनरल स्टोर से खरीद सकते हैं, तो कोई चिंता की बात नहीं है, ये आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं इसके मेन टॉपिक पर कि इसके आपको क्या-क्या फायदे देखने को मिलेंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो kwath है ये cough, cold और Asthma जैसे रोगों में काफी असरदार औषधि है। अगर आपको बार-बार खांसी जैसी समस्या हो रही है और खांसी होने के कारण गले में खराश और श्वास नली में सूजन की समस्या देखने को मिलती है, तो swasari kwath गले में आई खराश और श्वास नली में आई सूजन को कम करने में काफी फायदेमंद साबित होती है। दोस्तों, इसके और भी आपको फायदे बताने से पहले मैं आपको सबसे पहले इसके अंदर का पाउडर दिखा देता हूं कि ये दिखने में कैसा लगता है। देख लीजिए, इस प्रकार ये दिखता है। दोस्तों, इस kwath को काफी सारी जड़ी बूटियों से मिलाकर बनाया गया है, जैसे मुलेठी, छोटी कटेली, काला वासा, सफेद वासा, दालचीनी, सौंठ, तेजपत्र, अमलतास आदि। और भी इसमें काफी सारी जड़ी बूटियां डाली गई हैं, जो आप वीडियो की स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करूं इसके और भी फायदों की, तो यह आपके फेफड़ों में और गले में cough को जमा होने से रोकता है और इसके साथ ही अगर आपके फेफड़ों में या गले में cough जमा है तो उस cough को भी दूर करने में काफी फायदेमंद रहता है। यानी अगर आप इस काढ़े का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके फेफड़ों में cough बनना कम होता है और इसके साथ-साथ ये cough को ढीला करके शरीर से बाहर निकाल फेंकने में काफी मदद करता है। दोस्तों, साथ ही ये निमोनिया जैसे रोगों में भी काफी फायदेमंद रहता है और अगर आपके फेफड़ों में संक्रमण या फिर फेफड़ों में दर्द जैसी समस्या हो रही है तो उसमें भी इसका आपको काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है। दोस्तों, ये सर्दी खांसी जुकाम में फायदेमंद तो है ही और साथ ही ड्राई cough यानी सूखी खांसी में भी इसका काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है।
अगर किसी को Asthma की प्रॉब्लम है, सांस लेने में परेशानी सी होती है, तो उनके लिए भी डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करना काफ़ी फायदेमंद रहेगा। तो देखा आपने कितने सारे फायदे हैं इस swasari kwath के। तो चलिए अब बात करते हैं इसको इस्तेमाल कैसे करना है। दोस्तों, इसे आपको यानी swasari kwath को 5 से 10 ग्राम लेना है और इसे 400 मिलीलीटर पानी में पकाना है और तब तक पकाना है जब तक 100 ml पानी ना बचे। और उसके बाद आपको इसे छान कर ठंडा कर सुबह खाली पेट लेना है, यानी नाश्ते से पहले लेना है। और ऐसे ही शाम को भी आपको भोजन करने से आधा या फिर एक घंटा पहले लेना है। और इस प्रकार पीने से आपको, आप यकीन मानिए, एक से दो दिन में ही आपको इसका काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही हर प्रोडक्ट के बारे में आपको लगातार जानकारी मिलती रहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिए। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।